नमस्कार दोस्तों मैं हूँ विजे कुमार और वन हिंदी के यूट्यूब चैनल पर आप सुभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं सकारात्मक सोच पर कुछ महाल लोगों के अनमोल कतन आईए इस वीडियो को शुरू करते हैं जोईल आउस्टीन का कहना था सकारात्मक बनने को चुनना और एक अच्छा विवार रखना ये तै करेगा कि आप किस तरह अपनी आगे की जिन्दगी जीने वाले हो श्री देवी का कहना था आप जो अपने मन में महसूस करते हो वो आपके चेहरे पर दिखता है इसलिए हर समय सकारात्मक और खुश रहिए पेट्रिसिया नील का कहना था एक मजबूत सकारात्मक मानसिक सोगाव किसी भी ड्रग्स से ज़्यादा कमाल कर सकता है लेस ब्राउन का कथन है हर दिन में 1440 मिनिट होते हैं इसका मतलब रोज हमारे पास सकारात्मक होने के लिए 1440 अफसर होते हैं जिग जिगलर का कथन है परिस्थिति नहीं बलकि हम उस पर सकारात्मक या नकारात्मक प्रतिक्रिया देते हैं यह जरूरी है आर्खा के कथन है हमारे अंदर बहुत सारे हिस्से होते हैं सकारात्मक और नकारात्मक और आप इनको मिला देते हैं तो एक चिंगारी से नकलती है रॉबर्ट कुक का कहना है कुछ ऐसा कहो और करो जिससे परिस्तिती बदल सके शिकायद करने के लिए दिमाग की ज़रुवरत नहीं होती है रॉन विल्यम्स का कहना है मेरा मानना है कि एक सकारात्मक संस्कृति Сबसे बहतर काम करती है जब लोग मिलते हैं और उनकी उमीद बड़ती है मांगे नहीं माइकल के विल्यम्स का कहना है बदला दिमाग की एक सकारात्मक स्तिती नहीं है और ना ही यहाँ एक ऐसी उर्जा है जिसमें आपको शामिल होना चाहिए पॉल रियान का कहना है लीडर के रूप में ये हमारा काम है कि लोगों को शशक्त करें और उन्हें सकारात्मक समादान दें हमारा काम अपनी समस्याओं से निवटना है इससे पहले की वे हमें निप्टा दें। टेड नौगेंट का कहना है मैं खुद को ऐसे लोगों के पास रखता हूँ जो सकारात्मक, उत्पादक, मजबूत इच्छशक्ति वाले और इमांदार होते हैं। शिफखेडा के कथन है लोगों के जीवन स्तर में अंतर लाने के लिए पैसा एक जरूरी साधन है परन्तु यह सकारात्मक है यह नकारात्मक यह मनुष्य के मूल्लियों पर निर्भर करता है। जैस ग्लेन के कथन है हम सभी बुरे दुखी दोर से गुजरते हैं लेकिन मैं सकारात्मक रहने के लिए पढ़ाई गई थी। क्रिष्टी कोवेंट्री का कहना है लोगों को सकारात्मक रहते हुए अपने सपनों पर भरोसा रखना चाहिए यह बहुत ही जरूरी होता है। आशा करते हैं दोस्तों सकारात्मक सोच पर यह अनमोल कथन आपको अच्छे लगने होंगे। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कर दें, शेर कर दें और हमारी यूट्यूब चैनल वनहिंदी.com को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।